तो नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको जिस औषधि के बारे में बताने जा रहा हूँ, इस सुंदर सी औषधि का नाम है खेसारी। दोस्तों, इस औषधि को संस्कृत में त्रिपुट, हिंदी में खेसारी या फिर मटर भेद के नाम से जाना जाता है। इसको आप पहचान कीजिए, ये मटर और चने के खेतों में ये बहुतायत से हो जाती है और उड़िया में इसको खेसारा, गुजराती में लांग, बंगाली में खेसारी या फिर पंजाबी में इसको किसारी के नाम से जानते हैं। अंग्रेजी नाम इसका वाइट वेच ग्रास भी है और अरबी नाम इबुल बकर। दोस्तों, खेसारी मधुर, तिक्त कसाय, शीत रुक्ष, कप पित्त शामक, वात कोपक, बलकारक, रुचिकारक, मलावरोधक, शोषक, ग्राही, खंजत्वकारी, पंगवकारी, श्यानु तथा अस्थियों को बल देने वाली, शूल, थकान, शोध दाह, हृदय रोग तथा अर्श को उत्पन्न करने वाली होती है। खेसारी का साग लघु, रुचिकारक, वातकारक तथा पित्तक शामक होता है। खेसारी के बीज, ये इसके फल जो है फूल हैं और फूल के बाद इसकी छोटी सी फली लगती है, उनमें बीज निकलते हैं। तो खेसारी के जो बीज है वो पोषक, मधुर, तिक्त, कटु, शीतल तथा बलकारक होते हैं। खेसारी का बीजों का जो तेल है वो विरेचक होता है। इसका इतना सा पौधा होता है, मैं उखाड़ के दिखा देता हूँ। ये है दोस्तों, नेत्र रोग में खेसारी के पत्तों को उबालकर साग के रूप में सेवन करने से नेत्र रोगों में लाभ होता है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करें। नेत्रों के दाह यानी नेत्रों की जलन को दूर करने में आप खेसारी का प्रयोग कर सकते हैं। खेसारी के ताजे फल, ये जो आप फली देख रहे हैं, इन फलों को ले लीजिए और फलों का स्वरस निकाल के नेत्रों में लगाने से नेत्र दाह तथा उनकी सूजन खत्म हो जाती है। उदर रोग यानी कि पेट के रोगों में भुने हुए खेसारी बीजों का प्रयोग सूप के साथ करने से जीर्ण परिणाम स्वरूप में लाभ होता है। जिनको पुराने से पुराने पेट दर्द, उसमें खेसारी के बीजों का जो भुना हुआ बीज है उनको खाने से लाभ हो जाता है। त्वचा रोगों में बीजों को पीसकर पुंठिल बनाकर गांठ में बांधने से और गांठ पककर फूट जाती है तथा पीयू का निष्कारण हो जाता है। और बीज चूर्ण का उद्वर्तन करने से त्वचा की रुक्षता का शमन होता है। जो त्वचा सूखी रूखी हो गई है उसका अगर लेपन करते हैं तो वो भी नष्ट हो जाती है। ये है खेसारी। ये तो इसके फायदे हुए खेसारी के, लेकिन इसके साथ ही साथ खेसारी एक विषाक्त पौधा है।
अब इसकी हम कुछ विषाक्तता की बात करें तो खेसारी के अत्यधिक सेवन करने से कलाय खंज नामक रोग उत्पन्न हो जाता है, इसलिए इसको सीमित ही प्रयोग करिएगा। खेसारी के जो बीज होते हैं वे पोषक होते हैं, परंतु विषाक्त होने के कारण अगर इसका अत्यधिक मात्रा में और अधिक दिनों तक अगर इनका सेवन कर किया जाए तो पशुओं तथा मनुष्यों में कलाय खंज नामक व्याधि उत्पन्न हो जाती है, जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभ जो है हानिकारक है। खेसारी के बीजों के अत्यधिक प्रयोग से आध्मान यानी कि अफारा रोग उत्पन्न होता है, हृदय रोग उत्पन्न होता है और एंजाइना पेन यानी कि दिल का दर्द, सूजन, जलन, बवासीर, लंगड़ापन तथा मस्तिष्क की अस्थिरता जैसे रोग उत्पन्न हो जाती हैं। खेसारी के पत्र का अत्यधिक मात्रा में प्रयोग ना करिएगा, क्योंकि अगर आप इसका अत्यधिक मात्रा में प्रयोग करते हैं तो आध्मान यानी कि अफारा, पेट फूलना, अपच, एसिडिटी जैसी बीमारियों को ये जन्म देता है। यह तंत्र का विषाक्तता जो दोस्तों प्रदर्शित करता है। ये खेसारी की विषाक्त प्रभाव है। इसका अगर कम मात्रा में और कुछ दिन प्रयोग करते हैं तो जो मैंने इसके गुण बताए हैं वो आपको भरपूर मिलेंगे, लेकिन ज़्यादा अधिक दिनों तक इसका सेवन और अधिक मात्रा में करते हैं तो इसकी जो मैंने आपको हानि बताई वो हो जाएगी। दोस्तों ये पर्याप्त मात्रा में पौधा मिल जाता है और इसका जो प्रयोग है, इसके पत्ते, बीज और बीजों का तेल औषधि में प्रयोग किया जाता है। मात्रा की बात करें तो पाँच से दस ग्राम मात्रा ही चूर्ण की पर्याप्त है या इससे कम, इससे ज़्यादा आपको कभी नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपको औषधि के साथ साथ औषधि की जो लाभ और गुण और अवगुण दोनों मैंने इस वीडियो में बताए हैं, तो दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें। ये जो इसके बीज देख रहे हैं, अभी ये पक जाएंगे तो इसमें जो है दाल सी दाल निकलती है, उसके दाल का रूप में इसमें सेवन किया जाता है। धन्यवाद।